तो आज आपके लिए बहुत अच्छी चार सब्सक्राइब लेकर आई हूं जिनमें टमाटर का बिल्कुल नाम नहीं पढ़ने वाला टमाटर नहीं पढ़ेगा अध्रक भी नहीं डालने वाली तो भी महांगा हो रहा है आप चाहें तो कुछ कुछ सब्सक्राइब बनने वाल अर्भी लेनी है और इस तरह से लबाई में काटना है तो अर्भी में थोड़ी लेस होती है तो कुछनों को खारिश होती तो आप चाहें तो हाथ में सर्सुका तेल लगा सकते हैं तो लेंधवाइज इसे काटिए और इनमें थोड़ा नमक बुरक किये उपर से और फिर एक तो खूब अच्छे से आदा खंटा रखने के बाद खुले पानी से धोई फिर इसे एक कपड़े से पॉंच लीजी जब पॉंच लेंगे ना तो इसके पर जो स्टिकीनेस होती है ना वह भी हट जाएगी जब आप इसे कुक करेंगे तो बहुत अच्छे से कुक होगी तो इस सुखी सब्जिया ना ऐसे सर्सों के तेल में ज्यातर बनाओ तो बहुत अच्छी बनती तो इसे अब हमने कुक करना है तो क्या करें अर्भी डाली गर्मागरं सर्सों के तेल में और इस तरह से भूनते जाए ताकि करारी होनी शुरू हो जाए और आठ से दस मिनट तक आप अब जीरा डाले जीरा जाए और जो कच्छा बन होगा जीरेगा निकल जाएगा थोड़ा सा दो मिनिट चला लेते हैं और प्याज में इसे लंबे स्लाइस डालें इसे टेस्ट अच्छा आता है अब इसमें मिलाएंगे हल्दी लालमेज पावडर हल्दी तो आप जब भी क जलने लगती है और भून रही थी तो आपकी कड़ाई में अगर जलने लग जाना सब्जी इस तरीक इसको पानी का चीटा जरूर दीजे तो ऐसे चीटा देना का अधा कप के करीब है उससे थोड़ा कम पानी अब डाली और बाबर चेक करते रहा किजे सब्जी सूखी पका पानी डाला था वह सुख गया बस इसे चटपटा करने के लिए थोड़ा सामचू पावडर बादा चोटा चमच और हमने इसमें थोडा सामने मिला धनिया पावडर ताकि इसमें और कुरपुर अधा चमच आप पावडर डाली और यह देखिये बढ़ें सी कुरकुर यह त राइते के साथी रूर कसी भाली लेना उसे चील लेना और बिगा debating深ड़ फिरेच 2 ना उसे पहले जीर जल लेना घरड़ा था इसमें प्याँच नगा एन और हरी मिच और वंद्रबाना इप्ने चाहिए कुछ नहीं डुने हो के साधी सवाग को सबसे स्वाद works कीजिए ईटम टमering और कि वह सथ तो में इंडिन के वह वैसी सबसे नाथे जिन नतरु है नहीं टानलती है टोरी आम दोलहना है लेकिन आप डोठी कहिए इतनी तश्याजित नहीं करें नहीं नहीं बनाते हैं मिक्स कीजिए ठक दीजिए तोरी पानी खूब छोड़ती है अपनी पानी में पकती रहेगी और बार बार चेक कीजिए अगर आपको लग रहे है जल रही है तो पानी डाल दीजिए अब फाइनली 30 मिनट्स में यह सब्जी बन गई है और यह अच्छे से गा तो कि पानी हमने डाला तो खुलाना जरूरी है तो बस यह बन गई है इसे गरमा गर्म सफ पीजिए और मेरी तो यह फेवरेट सब्जी और मैं मोस्तली इसे इसी तरीके से बनाती हूं चले है बेंस बनाते फ्रेंच बीस तो छोट़़चोड़़ा काट तो टेस्टी बनते इस तरह से बरीग बरीग से काट लेते हैं और आलू को भी कुछ इसी तरीके से हम काटेंगे बहुत बरीग नहीं और बड़े बड़े बने तो दीखे आलू भी कट गए और हमारी फ्रेंच भी इसी कट गई आप चलिए लेते हैं कठाई और कठाई में डाला है रिफाइंड इस बार हम खाना पकाते हैं रिफाइंड में देसी की भी यूज कर लिया मस्टर ऑल भी यूज कर लिया जीरा डालिये थोड़ा कुटा या कटा लसन डाली मुझे काटने में आलस आता तो मैं कूट की डाल देती हूं और दो छोड़े प्यास रखे थे उसे एड़ कर दिया और थोड़ा सा नमक मिला कर सवते करना शुरू करते कर देजिए नमक डालने से टेस्ट भी पढ़ता है और सब्सक्राइकी बात होते हैं मतलब थोड़ा टेस्ट बड़ी जाता है अब इसे mix कर लिया न हमने दो-तिन मिनट मिलाई ज्याधा नहीं मूझना 2-3 मिनट मिलाई कडाई पतली है नहीं को डंख़ सकते हैं मेरी अभी रख़ाई गड़ेगी इसके भी ओगई मिल जो जब रहे हैं तो अच्छे से गल गी ना देखिए देखने से आपको अंदाजा हो रहा है आलू भी गल गया आलू गल गया तो यह देखिए हमाई सब्जी यह भी रेडी होगे खाने में बहुत अच्छी होने वाली फिनिशिंग टंच देंगे आदा चोटा चम्मच आमचूर पाउडर के साथ साथ इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर और गरम मसाला मिलाने वाली हूं जिससे कहा है इसका स्वात बढ़ जादा मत मिला यह गरम मसाला आपने देखा होगा आपने बहुत थोड़ा मिला है थोड़ी सबजी है नाईसो ग्राम के करीब मैंने बीन्स लीए थी और दो को बिलकुल लसन प्याद रखके विना वले बड़ी टेस्टी विना टमाटर वाले बैंगन बता लिए बैंगन लेना इसको एक बार काट कर खोल कर जरूर देखें कई बार उपर से अच्छा होता है लेकिन अंदर कीड़ा लगा होता है तो बस अच्छा साफ होना ची आलू तो भी इस तरह से लंबे काट लीजिए नहीं तो छोटे गोल अलू होते ना उन्हें छील कर वो भी यूज कर सकते हैं कराई में करिये तेल गर्ब मैंने लिए ससो का तेल बैंगन ससो के तेल साथ बहुत अच्छे बनते हैं और सारे बैंगन डाल दीजिए इसमें आलू भी अब क्या करते हैं इसका में मसाला तैयार करना है तो मसाला बहुत साधारन रहे गा आपने लेनी ताजी दही घंटी लेंगे तो आप खटी सबसी नहीं पसंद करते तो ताजा नहीं लीजिए ताजे एक चमश दही में आप डाले मेर्च थोड़ा हलदी मिलाईए टेस्के क करकर आप एक तरफ रख दीजिए हमारी ग्रेवी के आमने जो है बना लिया बेस इससे ग्रेवी टेस्टी बनने वाली है इतनी देर में हमारे बैंगन भी देखिए काफी हद तक गल भी गए और अच्छे से फ्राई हो गए इसमें मिक्सचर आइट कीजिए अच्छे से मिक्स कर सकते हैं पानी मिला सकते हैं बैंगन की सब्जी पक जाए इसमें मिला एक गरम मसाला पाउडर और अच्छे से मिक्स कीजिए साधी रोटी हो साथ में इसके साथ डाल रहे थे कुछ जूरत नहीं है वैसे चटपटे होते हैं बनके तयार है और इसमें दही मिलाई थी मैंन कोई रेसिपीज अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को जाद से शेयर कीजिए का ताकि आपके दोस्त भी सब्दी थोड़े बचत कर सकें अच्छे से सब्जी स्वात खा सकें तो आप से फिर मिलोगी नई रेसिपीज लेकर वीडियो देखने के आपका बहुत